किसी ने बड़े कमाल की बात कही है, रास्ते सही होने चाहिए क्योंकि अक्सर मंजिलें सही रास्तों पर ही मिलती है। बैंकिंग एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो अभी मेजर एग्जामिनेशंस हो चुके हैं या फिर उनके डेट्स, आ, सारे आउट हो चुके हैं, नोटिफिकेशन भी आउट हो चुके हैं, फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुका है। अगर आप नए स्टूडेंट हो, एकदम नए सिरे से बैंकिंग एग्जामिनेशन के दुनिया में कदम रखना चाहते हो, तो कुछ ऐसे एग्जामिनेशंस है जो अभी आप दे सकते हो। आ, अभी मैं बात करूं तो SBI Clerk और एसबीआई पीओ के एग्जामिनेशंस हमें, आ, उनके नोटिफिकेशन सितंबर अक्टूबर में देखने को मिल सकते हैं। तो ये बहुत सही समय है कि अपने आप को SBI Clerk और एसबीआई पीओ एग्जामिनेशन के लिए तैयार किया जाए। आप चाहे फ्रेशर हो, आप चाहे रिपीटर हो, आप लोगों को करना क्या है मैं इस छोटे से वीडियो में डिटेल में बात करने वाला हूं। किसी भी एग्जामिनेशन के लिए preparation स्टार्ट करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है उस एग्जामिनेशन का सिलेबस जानना और एग्जामिनेशन पैटर्न जानना। तो इस वीडियो में SBI Clerk के सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में बात करेंगे। एकदम शॉर्ट में मैं अगर बताऊं तो SBI Clerk बनने के लिए आपको चार सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, quant, logical reasoning, English, general awareness, banking awareness, current affairs. चार सब्जेक्ट पढ़ोगे। एग्जामिनेशन कितने देने? दो एग्जामिनेशन, केवल दो एग्जामिनेशन देने, प्रीलिम्स और मेंस। उसके बाद डायरेक्ट सिलेक्शन। काश सिलेक्शन का प्रोसेस इतना आसान होता है ना। प्रीलिम्स दिया, मेंस दिया, डायरेक्ट सिलेक्शन हो गया। इसके बीच में आती है मेहनत, और उस मेहनत को किस दिशा में करेंगे तो सही रिजल्ट मिलेगा, जानते हैं। थोड़ा सा टाइमलाइन को समझ लेते हैं। बैंकिंग एग्जामिनेशन में यूजुअली किसी भी एग्जाम का नोटिफिकेशन आता है तो नोटिफिकेशन के बाद प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए 50 दिन के आसपास समय मिलता है। कुछ कुछ एग्जामिनेशन ऐसे होते हैं जो 40-45 दिनों के बाद ही एग्जाम होता है, कुछ कुछ एग्जामिनेशन होते हैं जिनको 55-60 दिन के बाद नोटिफिकेशन के बाद एग्जाम होता है। तो तकरीबन तकरीबन डेढ़ से दो महीने का गैप मिलता है नोटिफिकेशन के बाद प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। क्या ये डेढ़ से दो महीने का गैप preparation के लिए सफिशिएंट होता है? इसका जवाब है हां और ना, दोनों भी। आपका लर्निंग पेस क्या है, आप कितने तेजी से पढ़ सकते हो, आप कितने अच्छे से सारी समझी हुई चीजों को इंप्लीमेंट कर सकते हो, इस पे डिपेंड करता है। पर मैं कहूं अगर अभी से हम लग जाए तो हमारे पास कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए, प्री और मेंस के कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए तीन से चार महीने का टाइम मिलेगा हमें, और ये तीन से चार महीने का टाइम एकदम परफेक्ट टाइम होगा जहां पर हम SBI Clerk का प्रिपरेशन एकदम इत्मीनान से कर सकते हैं, क्योंकि प्रीलिम्स होने के बाद ज्यादा टाइम मिलता नहीं है, तकरीबन तकरीबन एक सवा महीने का ही टाइम मिलता है और मेंस हो जाता है। बहुत बार तो ऐसा भी देखने को मिला है कि प्रीलिम्स के बाद एक महीने का भी टाइम नहीं मिला, मेंस हो गया। तो ये जो बाद में टाइम के चक्कर में दिक्कतें हो जाती है ना, उनको अभी से सॉर्ट करते हैं। अभी से सब लोग कमर कस लो और SBI Clerk का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। ये फ्रेशर्स के लिए बता रहा हूं, फ्रेशर्स जो एकदम नए सिरे से प्रिपेयर कर रहे हैं, जिन्होंने अभी तक कोई भी बैंक एग्जाम का फॉर्म नहीं भरा है, जिन्होंने इससे पहले बैंकिंग एग्जाम्स के फॉर्म भरे, वो अपना प्रिपरेशन अपने अपने बैच के हिसाब से, चाहे यूट्यूब की बैच हो चाहे महापैक की बैच हो, अपने अपने बैच के हिसाब से करते रहिए। ठीक, बात करूं मैं SBI Clerk की, तो मैंने कहा कि दो स्टेजेस में एग्जामिनेशन होती है। पहली स्टेज है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, दूसरी स्टेज है मेंस एग्जामिनेशन। प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में अगर आप देखोगे तो प्री एग्जाम में आपको 100 क्वेश्चन मिलेंगे 100 मार्क्स के लिए, एक मार्क का एक क्वेश्चन है ना, और इसको टाइम मिलेगा 60 मिनट। डिटेल में जानेंगे इसके एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में, बट प्रीलिम्स का पिक्चर ऐसा होता है। वही मेंस एग्जामिनेशन की अगर हम बात करते हैं, 190 क्वेश्चंस, 200 मार्क्स एंड टाइम है 160 मिनट्स। ये मेंस का एग्जामिनेशन का मार्किंग स्कीम है। तो एक मोटा मोटी आइडिया अगर आ गया हो प्रीलिम्स और मेंस के बारे में, तो थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे प्री और मेंस के बारे में। प्रीलिम्स में आपको तीन सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं। एक है न्यूमेरिकल एबिलिटी, इसको ही हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड या मैथ्स बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या चीजें पढ़नी है आगे बताऊंगा। रीजनिंग आता है जो सब्जेक्ट मैं खुद पढ़ाता हूं, ठीक, और इंग्लिश लैंग्वेज आती है। ये तीन सब्जेक्ट्स आपको प्रीलिम्स के लिए पढ़ने होते हैं। प्रीलिम्स में कितने क्वेश्चंस आते हैं? सौ। मार्क्स कितने होते हैं? सौ। उनका डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। इंग्लिश पर आपको मिलता है तीस क्वेश्चन तीस मार्क के लिए। क्वांट में, रीजनिंग में आपको क्वेश्चंस, क्वांट और रीजनिंग में आपको क्वेश्चंस मिलते हैं पैंतीस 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 मार्क के लिए। यहां पे हर एक सब्जेक्ट के लिए बीस मिनट का टाइम अलॉट किया जाता है। इंग्लिश के लिए बीस मिनट सेक्शनल टाइमिंग रहती है, मतलब जब एग्जामिनेशन चालू होगा आपके सामने जब इंग्लिश का सेक्शन खुलेगा तो 20 मिनट का टाइमर स्टार्ट हो जाएगा और उस 20 मिनट के अंदर अंदर आपको इंग्लिश के क्वेश्चन डील करने होंगे। जैसे ही 20 मिनट खत्म हो जाएंगे इंग्लिश का सेक्शन बंद हो जाता है और अगला सेक्शन खुल जाता है। अगले सेक्शन के लिए फिर से 20 मिनट, जैसे ही 20 मिनट खत्म होगा वो सेक्शन बंद <coughs> और अगला सेक्शन ओपन।
तो ऐसे आपको 20-20 मिनट तीनों सेक्शन के लिए मिलते हैं, ऐसे 60 मिनट का टाइम मिलता है। तो एक बात समझ में आ गई होगी अगर आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में सर 60 मिनट में 100 क्वेश्चंस हमें मिल रहे हैं, क्या 100 के 100 सॉल्व करने हैं? नहीं, हमें 100 के 100 सॉल्व नहीं करने हैं। 80 टू 85 क्वेश्चंस 100% एक्यूरेसी के साथ हम सॉल्व कर पा रहे हैं, जो प्रैक्टिकली पॉसिबल है, प्रैक्टिकली पॉसिबल है। क्लर्क का पेपर इजी आता है, SBI Clerk का पेपर इजी, ज्यादा से ज्यादा बहुत हो गया तो मॉडरेट लेवल, और उस लेवल के पेपर में 80 टू 85 अटेम्प्ट पॉसिबल है। तो जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होगी हमारी, ये प्रीलिम्स एग्जामिनेशन का पैटर्न है। प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में हमारा मेन चैलेंज जो होता है ना सर, वो एक्यूरेसी होता है एंड स्पीड। एक्यूरेसी के साथ साथ स्पीड मेंटेन करना ये चैलेंज होता है हमारा, ठीक है। तो ये प्रीलिम्स की तैयारी करने के लिए आपको जो आगे मैं सिलेबस बताने वाला हूं उस सिलेबस का एक एक कॉन्सेप्ट समझकर जितनी ज्यादा रिवीजन, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस आप उस टॉपिक की करोगे, उतना एक्यूरेसी एंड स्पीड का प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा, ठीक है। मेंस की जरा बात करते हैं। मेंस एग्जामिनेशन में इन तीन सब्जेक्ट्स के साथ साथ क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश जो आपने प्रीलिम्स में पढ़ा, उन तीन सब्जेक्ट्स के साथ साथ एक सब्जेक्ट आपको ऐड हो जाता है जनरल अवेयरनेस, है ना, जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस, जिसको हम बैंकिंग अवेयरनेस बोलते हैं, करंट अफेयर्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक सेक्शन जीए का ऐड हो जाएगा। मार्किंग स्कीम अगर हम देखें तो इंग्लिश 40 क्वेश्चंस आते हैं 40 मार्क के लिए, क्वांट में 50 क्वेश्चन 50 मार्क के लिए, रीजनिंग में 50 क्वेश्चन 60 मार्क्स के लिए, आ, 50 क्वेश्चन 50 मार्क के लिए, ऐसे 190 क्वेश्चन 200 मार्क्स के लिए आपको मिल जाते हैं। मेंस एग्जामिनेशन में प्रीलिम्स के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा टाइम मिलता है, 2 घंटे 40 मिनट का टाइम हमें मेंस एग्जामिनेशन में मिलता है। तो मेंस एग्जामिनेशन में अगर आप देखोगे तो ये डिफरेंस ज़्यादा नहीं है और टाइम भी कंपैरेटिवली थोड़ा ज़्यादा मिला है। मेंस एग्जामिनेशन में आपका क्या टेस्ट होगा सर? Conceptual clarity. प्रीलिम्स में आप लोगों ने दनादन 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 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं एक्यूरेसी एंड स्पीड के साथ। आपकी एक्यूरेसी और स्पीड प्रीलिम्स में चेक हो चुकी है। जब आप मेंस में पहुंचोगे तो ये टेस्ट कर दिया जाएगा कि आपका नॉलेज सुपरफिशियल है या आपके अंदर वाकई में काबिलियत है कि आप उन टॉपिक्स को एकदम डिटेल में कॉन्सेप्चुअल लेवल पर समझ पाते हो। ये चेक होता है सर मेंस एग्जाम में। तो मेंस एग्जामिनेशन में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चेक होगी। जो टॉपिक्स आपने प्रीलिम्स में पढ़ रखे होंगे मेंस में भी वही टॉपिक्स होंगे, बस क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा हाई होगा।
ठीक, तो उसके साथ डील करना है तो अभी हमारे पास बहुत सही समय है। ये फ्रेशर्स के लिए बता रहा हूँ, फिर से एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ कि जिन लोगों ने इससे पहले बैंकिंग एग्जामिनेशन दिए हैं उनको SBI Clerk के लिए नया कुछ नहीं करना, उनको वही सारी चीज़ें फॉलो करते रहनी है कंटिन्यूअसली, थरोली, जो आपको बैचेस में बताई जाती है। ठीक, तो यहाँ पर ये सिलेबस आप लोगों के सामने स्क्रीन पर है। मैं रीजनिंग पढ़ाता हूं तो मैं रीजनिंग के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करूंगा। आपको रीजनिंग में 11 चैप्टर्स दिख रहे होंगे, तो इसमें से मैं अगर डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहूं, इन 11 चैप्टर्स में से प्रीलिम्स में आपको 8 ही चैप्टर पढ़ने होते हैं। प्रीलिम्स के लिए 8 ही चैप्टर पढ़ने होते हैं। मेंस एग्जामिनेशन में आपके 11 के 11 चैप्टर्स पूछे जाएंगे। ठीक, तो 8 चैप्टर प्री, प्री में कौन कौन से आएंगे? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां और ये आठवां। कितने टॉपिक पढ़ने हैं प्रीलिम्स में? केवल 8 टॉपिक पढ़ने हैं सर। मैं अगर आपको डे वाइज भी हिसाब बता दूं ना कि कितने दिनों में कौन सा टॉपिक, अगर आप एकदम फुल ऐसा फायर मोड ऑन हो जाता है आपका, नहीं मुझे तो सिलेक्शन चाहिए ही चाहिए, और फायर मोड ऑन हो जाता है और आप शिद्दत से पढ़ना चालू करते हो, तो अल्फ़ाबेट ये टॉपिक जो है वो 2 दिन में ख़त्म हो जाता है। कोडिंग डिकोडिंग ये टॉपिक एक दिन बस हो जाता है। ब्लड रिलेशन का टॉपिक 2 से 3 दिन अपने अपने सुटेबिलिटी के हिसाब से, ठीक। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस एक दिन में ख़त्म हो जाता है। इनइक्वालिटी एक दिन में ख़त्म हो जाता है। सिलोजिज्म 3 से 4 दिन परफेक्ट में ख़त्म हो जाता है। मैं बोल रहा हूँ आपको अगर कुछ भी नहीं आता ना सर, कुछ भी नहीं आता आपको, कुछ भी नहीं आता आपको, तब भी आप ये टॉपिक्स में जो मैं टाइम बता रहा हूँ उस टाइम में आप मास्टर बन सकते हो, हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हो। कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद आप उन कॉन्सेप्ट्स को कितना याद रख पाते हो और कितनी प्रैक्टिस कर पाते हो, इस पे डिपेंड करेगा कि आप मास्टर कितने टाइम में बनोगे। ये मैं टाइम बता रहा हूं क्लैरिटी का टाइम, मतलब अल्फाबेट ये चैप्टर मैक्सिमम 2 दिन में जितने भी कॉन्सेप्ट है एकदम थरोली क्लियर हो जाता है, एकदम थरोली 100% एक्यूरेसी आ जाएगी अगर आप टाइम का प्रेशर लेके क्वेश्चन सॉल्व नहीं करो। बट हमें एग्जामिनेशन क्लियर अगर करनी है तो क्वेश्चन के आंसर्स निकालने के साथ साथ क्या करना है सर, हमें स्पीड भी चाहिए। उसके लिए हमें मास्टर बनना पड़ेगा और मास्टर बनने के लिए आप जितना अच्छे से कॉन्सेप्ट रिटेन कर सकते हो, जितनी रिवीजन और प्रैक्टिस करोगे उसके हिसाब से आप मास्टर बन जाओ, है ना। और रही बात ऑर्डर एंड रैंकिंग की, ऑर्डर एंड रैंकिंग एक दिन में सॉर्ट आउट हो जाता है, सफिशिएंट है। पजल के लिए 10 से 15 दिन यहाँ पर अगर आप दे दोगे तो पजल्स प्रीलिम्स के हिसाब से सॉर्टेड है।
तो यहाँ पर मैं अगर रीजनिंग की बात करूं तो दो, तीन, पाँच, छह, सात, ग्यारह, बारह और सत्ताईस, मतलब मैक्सिमम एक मंथ, मैक्सिमम एक मंथ के अंदर आप प्रीलिम्स के लिए मास्टर हो सकते हो। सर अब मेंस के लिए कितना टाइम लगेगा? प्रीलिम्स के टाइम पे कोई भी चैप्टर पढ़ते वक्त अगर आपने सही से सारी चीजें पढ़ रखी है, कॉन्सेप्ट्स अगर आपने क्लियर कर रखे हैं, तो डेफिनेटली, डेफिनेटली आपको मेंस में कम समय लगेगा। मेंस में क्वेश्चन का लेवल जो होता है वो चेंज हो जाता है, वो लैंग्वेज होती है और वो थोड़े से कॉन्सेप्ट्स को घुमा फिराया जाता है, बस उन चीजों को आपको समझना है, फिर मेंस के क्वेश्चन सॉल्व करना इतना परेशान नहीं करता है। ठीक है, इनपुट आउटपुट मेंस में पूछा जाता है, analytical reasoning and data sufficiency ये टॉपिक अक्सर मेंस में पूछे जाते हैं, है ना। तो ये रहा पूरा रीजनिंग का पिक्चर। अब मैं क्या कहता हूं सर, अगर आपको रीजनिंग में हंड्रेड परसेंट एकदम परफेक्ट मास्टर बनना है तो दो महीने इज मोर देन सफिशिएंट। दो महीने के अंदर आप SBI clerk लेवल के रीजनिंग के लिए मास्टर बन जाओगे, दो महीने के अंदर। ठीक है, अब क्वांट की अगर हम बात करें तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यूजुअली तीन सेक्शन में हम सेग्रीगेट करते हैं। एक होता है स्पीड मैथ्स, ठीक है, आ, दूसरा होता है डेटा इंटरप्रिटेशन एंड तीसरा होता है अरिथमेटिक। ये तीन सेक्शंस होते हैं आपके क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में। स्पीड मैथ्स में simplification, approximation, number series, missing number, wrong number series, quadratic equation, है ना। आ, तो इसमें से यूजुअली अगर आपने स्कूल टाइम पे कभी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन दिया है, आ, जैसे टैलेंट सर्च एग्जामिनेशंस होते थे, ओलंपियाड जैसे अगर कुछ एग्जामिनेशंस दिए होंगे, तो ये नंबर सीरीज वगैरह आपने वहाँ पर भी देखा होगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो आपने स्कूल में पढ़ रखा है, है ना। Arithmetic, percentage, profit loss ratio, time work, speed time distance, average, mensuration, ये सारे स्कूल में पढ़े हुए टॉपिक है। बस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में इनका फ्लेवर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। स्कूल टाइम में हमें वो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सारे स्टेप्स लिखने पड़ते थे, सो देयरफॉर हर एक स्टेप लिखना पड़ता था, स्टेप के मार्क्स होते थे। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में टॉपिक्स भले वही हो, आपको कुछ ऐसे मेथड सीखने पड़ते हैं जिनके मदद से आप कम समय में क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ, है ना। तो ये सारा गणित जो आपने पढ़ रखा है उसको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू बस थोड़ा सा मोल्ड करना है, ठीक। And last is data interpretation. Data interpretation में uh, अलग अलग फॉर्मेट में आपको डेटा दिया जाता है। uh, ये हमने स्कूल टाइम में भी किया हुआ है, अगर आपको याद है, लाइन ग्राफ मिलते थे, बार ग्राफ मिलते थे, पाई चार्ट मिलता था, है ना। तो ये ऐसे अलग अलग फॉर्मेट में डेटा दिया जाएगा, उसको समझकर उसके ऊपर कुछ सवाल पूछे जाएंगे, उनको सॉल्व करना होगा।
Quantitative aptitude same. English में ग्रामर, पैराजम्बल्स, ये सारी चीजें हैं, ये इंग्लिश का सिलेबस आपके सामने है। तो बेसिकली अगर आप देखो तो ग्रामर एंड रीडिंग, इंग्लिश को अगर मैं थोड़ा सा सेग्रीगेट करना चाहूँ तो दो पोर्शन में अगर आप स्ट्रांग हो, एक रीडिंग में स्ट्रांग हो और दूसरा ग्रामर में स्ट्रांग हो, तो आपका इंग्लिश का हो जाता है। आपका रीडिंग अच्छा होना चाहिए, ग्रामर में स्ट्रांग होने चाहिए। हाँ, एक और चीज, वोकैब, आपको वर्ड्स के मीनिंग पता होने चाहिए, तभी आप रीडिंग अच्छे से कर पाओगे। So vocab is, vocab basically comes under reading, है ना। तो ये इंग्लिश की चीज़ें हैं। एंड लास्ट सब्जेक्ट बचा आपका बैंकिंग अवेयरनेस, करंट अफेयर्स, है ना, जनरल अवेयरनेस। तो उसमें आपको इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री के बारे में पढ़ना होता है, इंडिया के बैंक सिस्टम कहाँ कब से शुरू हुए, आरबीआई का क्या रोल होता है, अभी करंट सिनेरियो में दुनिया भर में बैंकिंग सेक्टर में क्या हो रहा है, इंडिया में फाइनेंशियल सेक्टर में क्या-क्या चीज़ें हो रही है, गवर्नमेंट कौन-कौन से योजनाएँ लेके आ रही है, उनके क्या-क्या प्लान्स हैं, सारी की सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, ठीक है। तो बैंकिंग एग्जामिनेशन की खूबसूरती यही है, कंसाइज सिलेबस है, बहुत कम सिलेबस है, ठीक है। आ, तो ये सिलेबस के साथ आप अपने बैंकिंग एग्जामिनेशंस की तैयारी एकदम अच्छे से आगे बढ़ा सकते हो। अब सवाल ये आता है कि इन एग्जामिनेशंस के लिए अगर प्रिपरेशन करना है, है ना, आ, मतलब SBI clerk examination के लिए प्रिपेयर करना है या आने वाले बैंकिंग एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करना है, तो आपके पास सोर्स क्या है? तो बैंकिंग एग्जामिनेशन में अगर आप बैंकिंग एग्जामिनेशन के दुनिया में कदम रखते हो तो सबसे बेहतरीन सोर्स जो आपके पास है वो है Bank Mahapack और Bank Mahavishwas Pack. Bank Mahapack में क्या होता है ना, हमारे जितने भी बैचेस आते हैं, जिन भी एग्जामिनेशंस के बैचेस आते हैं, एक साल का सब्सक्रिप्शन है Bank Mahapack, तो इसके अंदर एक साल के लिए जितने भी बैचेस आएंगे सारे के सारे बैचेस आप एक्सेस कर सकते हो। सो, तो यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो कि जितने भी एग्जामिनेशंस आते हैं बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर में, उनकी हमारी बैचेस आते रहती है। अभी एनआईएसईएल का एग्जामिनेशंस नोटिफिकेशन है तो उसका बैच यहाँ पे आप देख सकते हो, है ना। उसके अलावा आईबीपीएस क्लर्क का बैच है, आईबीपीएस क्लर्क का एग्जामिनेशन है, आईबीपीएस पीओ का है, एसबीआई पीओ के लिए बैच है। तो सारे के सारे बैंकिंग एग्जामिनेशंस आपको Bank Mahapack के अंदर मिलता है। तो Bank Mahapack का सब्सक्रिप्शन लेके आप हमारे सारे के सारे लेक्चर्स अटेंड कर सकते हो। लेक्चर्स में बेसिकली होता क्या है, किसी भी कोर्स में आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए इसके लिए लेक्चर्स रहते हैं जो लाइव रहता है। लाइव आप टीचर से पढ़ोगे, आपको कुछ डाउट आया तुरंत लाइव चैट में पूछोगे, डाउट क्लियर कर लोगे। इनकेस लाइव लेक्चर में डाउट नहीं होता तो एक्स्ट्रा डाउट क्लासेस भी आप लोगों के लिए रहती है।
लेक्चर खत्म होने के बाद लेक्चर में जो पढ़ाया उसके नोट्स आप लोगों को मिल जाते हैं। आ, उसके नोट्स मिलने के बाद आप लोगों को प्रैक्टिस करने के लिए हम क्वेश्चंस देते हैं, उस चैप्टर पर क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो। सो लर्निंग, रिवीजन, प्रैक्टिस और आपके स्पीड की सारी की सारी खबरदारी इन बैचेस में ली हुई होती है। तो सिलेक्शन का वन स्टॉप सॉल्यूशन है Bank Mahapack. तो इस Bank Mahapack के साथ आप अपने बैंकिंग एग्जामिनेशन का जो सफ़र है उस सफ़र को एक सक्सेसफुल अंजाम दे सकते हो। आप सभी के प्रिपरेशन के लिए एंड आप सभी के फ्यूचर के लिए all the best. Thank you and सबसे important, enjoy your time. Bye bye and take care.